भगत रवदास्ची महाराज उस दौर देच बनारश देच पैदा होए ने जदके भगती भाव दे संगीत नाल भारत दा कौणा कौणा सरशार होया वया से हर पासे भगती लहर हर पासे भगत भावना देच डुबबे होए महापुर्श सहब गुरानक देवजी महराज दा वाक है वैसे ता हर जुग जुग भगत उपाया पैज रखदा आया राम राजे हर युग देच हर समे देच भगत होंदे रहने संत होंदे रहने लेकन भारत दा मद काल भगती काल मने आगे जिस देच चौँ दिशाँ देच भगत ही भगत पैदा होए उसे ही भगती काल देच सूफी फकीरा ने भी अपने अमर संगीत दे रही इस देश नों अध्यात्मक ताउरते सरसब्स कीता और मानसिक ताउरते उच्चा कीता जीमन दी जाच दसी रवदास्ची महराज उनाई सिर्मोर भगतां देचों एक महान भगत ने पेशे दे चमार पर चमडे तों उच्चे जीन वाले पेशे तों मोची चमडे दा कम करन वाले और स्रीर दे चमडे तों उच्चे होके उनाने सारी जिंद्गी बितीत कीती श्रीर दे तल दे उते जो जीरे आ, चमडी दे तल दे उते जो जीरे आ, इंद्रियाँ दे आई तल दे जो जीरे आ, वास्तक चमार ते ओही आ, क्योंके ओह वेखदा hè चमडे नूँ, चमडे नो ही सवारना जिन्दगी दा मनोरत है चमडे खलडी दा ही रस मारना जीवन दा लक्ष है ऐसे पुरुशानों चमा राखिया जा सकत है चमडे दा कम करदें आयां सुर्थ चमडे तो उची रखने एकोई भगत रवदास जी महाराज तो सिखे उना दा काल ऐसा सी के चारों पासे रवदास ने अपनी भगती संगीत नाल प्रभावत कीता हैरानगी दी गल्ले के अनपढ़ जद विद्दिक मंदरां दे दर्वाजे ही आप लई बंद ने धार्मक मंदरां दे द्वारते बंद ही सन लेकिन ऐसी अगम्मी विद्दिया आप दे अंदरों फुटी ऐसा अगम्मी संगीत आप दी चेतना दे चाहूं पर फुल्लत होया धरसल यह हकीकत है कि प्रमात्मा जद्वी किसे दे अंदरों प्रगट होंगा है बसो गीत राही संगीत राही संगीत और गीत प्रमात्मा दे बहुत निकट है बहुत निकट है संगीत एक कला है ते प्रमात्मा स्वेम भी एक कलाकार है ऐसा महान कलाकार कि उस दी कला चारों पासे सानु दे खरनों मिल दी है एकनिक का जिया बीज धरती दिश बोके जदो अंकुरित होंदै कॉमल रूप उस दा धरती तो बार निकल दै सहजे सहजे विकसत होंदै शाखां पते फिर उस दे चौजद फुल खिड़ देने फल ल के उस अदुती कला कारनू दाद दिते विना प्रह ने सकदा मनुक अध्यातम बस उस दी कला चारों पासे पहली होईये सागर दे चौं भाप उठती है उमड़ उमड़ के उचारों पासे बरस दिये एक महान कला है पहाड़ा दे चौं जरने अंदी रफतार और गुंजार चारों पासे दाएवाता वरन दरसल उस महान कला कारदी कलादी ही परदरशनी है कदी कदी संगीत कार चित्र कार मूर्ती कार और लेखक लोग अपनी कलादी खास रूप दे परदरशनी कराया कर देने पर उस महान कला कारदी परदरशनी कलादी हर वकत हो रही है हर थांते हो रही है जिस पासे भी निगाह मारी है कला ही कला है चाहे आस्मान ते जात मारी है चाहे सागर ते निगाह मारी है चाहे पहाड़ा दिया चोटिया नो वेखिये ते चाहे तरती ते निगाह मारी है चा और वो ऐसा कलाकार है कि हर कलादिच वो निपन है जिसनों गुरुबानी कहें दिये तूं सरब कला का ग्याता तूं हर तरांदे कलादा ग्यानी है तो प्रभु जदवी किसे देंदर प्रगठ होंदा है कला दे राही होंदा है भगत रवदास जो पेशे देचों चमारने जुतियां गंड़ना नमियां जुतियां बनाना चमडे नू रंगना और मोय होई टोहरांदी खल लाने ये ते आपदा धन्दा है पर बैठेयां बैठेयां जदवी आपदेंदरों प्रभु प्रगठ होंदा है गीत दे राही है उचारन कीता है और सुना सुना के तप दे हिर दे शांत कीते हैं आप दे ते एक प्रशन होया जद आप भारत दी यात्रा दे सन कहां के बासी कित्वों दे वासी हो कित्वों दे रैन वाले हो रवदास्ता ए जवाब बड़ा आलमाना है फिलस्फाना है इन वेक के अंदाजा लाना पेंदै नहीं ए ते रभ ही बोल रहे हैं अंदरों प्रमात्मा बोल रहे हैं एक चमार दे बोल नहीं हो सकते हैं नहीं हकीकत है इस बहुत वड़ी सचाई है कि प्रभू इस महान फिलस्फे दे रहा ही गीत दे रहा ही संगीत दे रहा ही रवदास्ते अंदरों प्रगट होया है यह ठीक है कि आप जुतियां गंड़ देने पर नहीं अगले दा दिल दिमाग वी मधुर अमर संगीत दे गी देने इस स्वास्ते कैना पैएगा कि तमाम भगतां दा धंदावी धरम है अज हर चौक देच मोची बैठेते मिलनगे पर रवदास जैसा चमार खोजना बहुत कठन है हर शैर दिच गौले और जुलाहे मामार कुमार नाई तोबी कसाई चीमबे बैठे ने पर नाम देव जैसा चीमबा लबना बहुत अखी गल है जो सिर्फ अगले यांदे कपडे ही नहीं रंगदा दिल दिमाग नुवी रब्बी रंगण चाड़ देंदा शिर्फ कपडे ही नहीं कबीर बुणदा ताना पेटा ही इक नहीं करदा ओ जीव ते आत्मा नुवी इक करण दा उपदेश ते संदेश देंदा रेंदे इना भगतां दे दरसल धन्दे भी धर्म ने इना दी कृत देचों भी कीरती दी खुश्बू आ रही है जदके आम बंदेयां दा धर्म भी खिमा करनी अंदर धन्दे दी बदबू रखता है दुरगंद रखता है तो भगत रवदास दे अंदरों प्रभू प्रगत वया फिल्स्फे दे रहीं गेत दे रहीं संगीत दे रहीं जद आप ते परशन होया कित्थों दे वासी हो pole तो आप खेढ hate苦ंबू बेगंपुरा शेहर को ना मेरे शेहर दाना है बेगँवववववववववववववा नक्षिश देखांगे ति किदरे ने मिलेगा किसे मुलक दे एक कस्ब शेहर दा नाम नहीं है प्रांत दा नाम नहीं है धर्ती दे ते जिते भी चले जाईए घम मौजूद है दुख मौजूद है ऐसा कोई व्यक्ति नहीं जिडा घमगीन नहीं ऐसा कोई प्रवार ने जिते दुक नाओन ऐसा कोई कशबा ते शेर ने जिते विबतावा ते कलेश नाओन कोई ऐसा धर्ती ते मुलक ने जिते गम नाओे बेघंब अओन दूक अंदो नाही तें ठाओन जिसनगरीदा मेंवासियां उत्षे दुख है ये उत्षे पीड़ा है ये उत्षे कलेश है ये और रवधास दे दसे इस बेगमपुरेनों लबिये जमीन देते जिते गंब नहीं दुख नहीं तो धरती देते ते ऐसा लबणा बाओ तुख है जद के हर बंदा गम दी सेजाती सुटाए हर बंदा पीडा ते आहा हौकएं देची जिन्दगी बितीत कर दाए जैसे के गुर्दू दे शायरता कहने कबाब जीख हैं हम करवटें हरसू बदलते हैं जो जल जाता है ये पहलू तो वो पहलू बदलते हैं इतनी दुख है, इतनी पीड़ा है, इतना कलेश है, इस दुख भरे वाता वरण देच, इस कलेश भरे संसार देच, रवदास केनने, मेरी नगरी दाना है बेगम पुरा, उत्थे दुख नहीं है, उत्थे होर भी कुछ नहीं है, कि ना तस्वीश खिराज ना माल, खाफ ना ना तरस जवाल, उत्थे कुछ चिंता भी नहीं है, मनुखता दो ते दृष्टी मारी है, ते हर बंदा चिंता देच जीरी है, गुरुवरजन देवजी महराज भी ऐसा ही प्रमान कर देने, चिंतत ही दीसे सब को है, सारा जगत चिंता देविच ही दिखाई देरी है, चिं चारों पासी देख देख देया, मनुखते अक्षा देच चिंता, मनुखते बोला देच चिंता, मनुखते चेहरे देच चिंता, उठ देया, बैठ देया, होके मनुखते दस देने, के चिंता देच जीरी है, ते चिंता भविश्दी ही हों दी है, पता नहीं, आनवला कल कैस इस दी चिन्ता पर रवदास के दिने मेरी नगरी देच चिन्ता है यह नहीं जीमन दा एक ढंग है ए नगरी बार नहीं है ए शैर किसे नक्षे देच देखांगे ते नहीं मिलेगा दरसल एक आलत है ए मन दी एक अवस्ता है एक जीमन दा ढंग है एक आलम दा केन है जो हस रहा है सो हस रहे गा जो रो रहा है सो रो रहे गा सकून कलबसे खुदा खुदा कर जो कुछ चोन चोना है नास नह गाँ तू अपना सकून नासना कर जो कुछ नहीं होना है हू तेरे कीतियां ट função डिलना Strong ह्तू आने हम रुक्ण नहीं तू इतने ही कर सकते व्या हैं कि जो उथे तस्लीम कर ले, जो कुछ होना है इनों खिरे मत्थे प्रवान कर ले जो कुछ होना है उनों अपनी जोली दिछ पाले तो रवदाश केंदे ने जिस शैर्दा मेवासी उत्थे चिंदा नहीं है ना तिशवीज खिराज ना माल खिराज टेक्स दुनिया दे चरें देयां जैसे जैसे बंदे दी धन संपदा वद्दी है माल असबाब वद्दा है तो टेक्स भी वद्दा है तरन तरन दे उन्हों टेक्स भी देने भेंदे खिराज भी देना भेंदे लेकिन रवदास ची माराज केंदेने कि संपदा वद्दी जा रही है धन वद्दा जा रहे है परम अनंद वद्दा जा रहे है पर मेरे ते कोई टेक्स नहीं मेरे ते कोई खिराज नहीं किसे परकार दावी हलांके बैरूनी दुनिया चसी देख देया के मुनुखदा सुक वदे मुनुखदा आराम वदे मुनुखदी दौलत वदे मुनुखदी संपदा वदे के उदे नाल ऐविक चिंता वद्दी है दुख वद्दा है कि टेक्स वद्देगा खराज देना पैगा पर रवदास्ची महराज के ना तश्वीश, खिराज ना माल, जो माल मेरे कोल है, उस ते में लो खिराज नहीं देना पेंदा, टेक्स नहीं देना पेंदा, सवाल थे पेदा हुदा है, माल की है, माल ऐसा है, दुनियावी दौलतना उसनों खरीदना, बहुत ही कठने, गठने, सोने दिया मोरां देके, निश्चिंत ता खरीदने, बड़ी ओकी गल्ले, सोने दिया मोरां देके, दया, सील, संजम, बजार देचों नहीं मिलेगा, संतोक ते सबर, एकिसे दुकान तो नहीं मिलेगा, किसे बजार देच नहीं मिलेगा, एकिसे बजार देच नहीं जो दुनिया दे बजार देचने मिलेगा स्वेम भगत कबीर ने इस नो इस धंगनाल बियान कीता है कि राम पदारत पाए के कबीरा गांट ना खोल इजड़ा पदारत इजड़ा माल तुम प्रापत कीता है ऐ कबीर इस पदारत दी गठड़ी किदरे खोली ना कि ऐसा बेरूनी दुनिया देच कोई बजार ही नहीं है कोई पदारत पाए के कबीरा गांट ना खोल नहीं पटन नहीं पार खो नहीं गाहक नहीं मोल कोई पटन नहीं है कोई बाजार नहीं है कोई ऐसा अस्थान नहीं है जित्थे बैठके इस पदारत नो वेचिया जा सके भगत कबीर केंदे ने जे मबादा इस अमर पदारत नो इस दैवी गुणा दी गठडी नो मैं दुनिया दे बजार देच खोलवी लवा जैसे कोई हीरे यानू वेचे उत्थे जिड़ा कोले यान दा बजार होगे कोई सोना वेचन उत्थे चला जाए जिस बजार देच लोहा बिकद है कोई हीरे लाल पन्ने जवहरागत उस थांते वेचन चला जा है जिते इट्टां बिक दियाने लकणा बिक दियाने ये गल सुभाय मानते नहीं लेकिन कबीर के दिने मैंनो ऐसा मजबूरन ए हीरें दी पंड उत्थे खोलनी पई जो बजार ही कोलें दा है जो बजार ही पत्रां दा है जो बजार ही लोहे दा है मजबूरी है कि जीडे हीरे मेरे कोलने इना दा कोई बजार ही नहीं है दरसल दुनिया दे किसे बजार देच भी चले जाईए सबर कितों मंगिए संतोख कितों मंगिए केड़ी दुकान तो मंगिए सील संजम दया किस दुकान तो मंगी है ए दैवी गुणा दी दौलत इस दे कोई बजार नहीं नहीं पठन नहीं पार रखो आम बजार दिछ भगत कबीर के ने जिए मैं बैठ वी जावा तो वाकई ही ए रबदियां महान गलना आम बजार दिछी कहनियां पहन दिए आम दुनिया दारां दे सामने ही रखनियां पहन दियने जिते वाकई ही ऐसा देखन दे चाया है कोई पार्खोई नहीं होंदा क्योंके कोलें दी मंडी देच ते कोलें दे पार्खोँ आनगे पत्रां दी मार्किट देच पत्रां दे जानकार आनगे लकड मंडी देच, लकड़ा दे खरीदार आउनगे, ते लकड़ा दे पार्खू आउनगे, एक एड़ी लकड़ा, चंगी है, माड़ी है, इमार्ती है, जलाओ है, लकड़ा दे ही खरीदार आउनगे, लकड मंडी देच, ते लोहा मंडी देच, लोहे दे ही खरीदार पगत कवीर केन इना मंडियांच मैं बैठ गयां हीरियां दावबापार करन ले हीरियां दी पंड खोलके मैं उत्थे बैठ गयां अक्सर भगत लोगाने परभुदे गीत उना लोकानु सुनाए ने जो परभू देगी त ना सुनना चांदे सन ते ना ही उना दी सुज ते समझ से एही कारण है कि भगत जो केंदे रहे, संसार दा उना बोला नाल ताल मेल नहीं बैट ने एता रहे संसार विरोता करदा रहे, तो पगत जी केंदे कोई पार्खुई नहीं है मैं बैठा, लोकी कोले खरीद दे पहने, इट्टना खरीद दे पहने, पत्थर खरीद रहने, लोहा खरीद रहने, लकना खरीद रहने, तो मैं पोटली खोल के बैठा, मेरी तरफ कोई आंगदा ही नहीं, कोई खरीदार ही नहीं, कोई पारको नहीं, नहीं पटन, नहीं पारक तो नहीं गाहक, फिर कोई खरीदारी नहीं गाहक ही नहीं है, जो चीज मेरे खोल है, इस दा कोई खरीदारी नहीं है, देखन दे चाया है, एक राजनी तक दे पिछे जितनी भीर चल पें दिये, एक धनवान दे आले जितनी दुनिया मंडलाउं दिये, अध्यात्म दरसी दी जीमदियां जी करीबन करीबन संसार ने विरोत्ते कीती है उदे बोला नाल उदे जिन्दगी नाल जगत सैमत नहीं हो या तो शिरी कभीर के इनने कोई ग्राहक ही नहीं है ते जे मबा दा इस बोती भीर देच जो कोलें दे ग्राहक ने लोहे दे ग्राहक ने किद्रे एक गद इस हीरे दा ग्राहक आवी जाए पार्खू आवी जाए ता नहीं मोल ओ मुल दे नो दियार नहीं ओ मुल नहीं उतारता समझते है यह हीरा है परकते है उसनों और ओ खरीदार भी है लेकिन मुल नहीं देना चांदा इत्थे स्वाल पेदा उंगे मुल की ए कंचन स्यूं पाये नहीं तोल मन दे राम लिया है मौल मन ही उस दा मुल है अपना मन भेट करिये ते राम नाम दा हीरा प्रापत करिये पर ए मुल देननों कोई त्यार ही नहीं इस स्वास्ते खरीदार होंदे आँ याँ भी पार्खू होंदे आँ याँ भी सूज समझ रखदे आँ याँ भी कई मनुक इस महान हीरे या तो वाँजे रह जान देने क्योंके मुल नहीं उतार दे मुल जो है नहीं देना चांदे तो आम इना ब्रम गैनिया नो पगत लोगा नो ए अपने बोल आइन संसारी मनुक खांदे सामने रखने पए श्री रवदास्ची माराज के ने ना तश्वीश खराज ना माल माल मेरा वद्दा जारे है धन पदारत मेरा वद्दा जारे है पर इस ते मैंनो कोई खराज नहीं देना पेंदा इस ते मैंनो कोई टेक्स नहीं देना पेंदा खाफ ना खता ना तरस जवाल फिर जिस शेर देच में रहे ना उत्थे किसे परकारदा कोई खाफ नहीं डर नहीं आज तेसी देख रहे हैं कि जंगलां देच खौफ खतम होंदा जा रहे है शेहरां देच खौफ वद्दा जा रहे है जंगलां देच जंगली जानवर कट दे जा रहे है शेहरां देच जंगली जानवर वद्दे जा रहे है चार पैराँ वाले चौपाई जानवर जंगलां देश कट दे जा रहे ने दो पैराँ वाले जानवर वद दे जा रहे ने अजो के युग देश चार पैराँ वाले जानवरां दा इतना खत्रा नहीं रहा दो पैराँ वाले जानवर दा खत्रा वद गया प्राचीन समें देच चौपायां दा खत्रा सी और उना तों बचाओ देही सारे उप्राले करने पेंदेसन सादन जुटाने पेंदेसन सारी सारी रात अगबाल के रखनी पेंदी सी कोई शेर ना आ जाये कोई चीता हमला आवर ना हो जाये या फिर सपां तो बचन दे उप्राले करने पेंदेसन हाथियां तो बचन दे उप्राले करने पेंदेसन आज ते सारे उप्राले वसीले ने इस दो पैरावाले जानवर तो किस ढंग नाल अपने आपनों बचाईए ते अपने आपनों सुरक्षित करिए शिरी रमदास जी महराज कहें देने जिस शेर दा मेवासी उस शेर देच खौफ नहीं है डर नहीं है ना कोई डरानदा है ना कोई डरता है दरसल एही ब्रम ग्यानी देलक्षन ने गुरुत एक बाहदर सहब जी महराज फर्मान कर देने भै काहूं को देत नै नै भै मानत आन कहुना निक सुनरे मना ग्यानी ताहें बखान डराना दुष्ट पणा है डरना कायरता है बुजदिली है बुजदिल भी प्रमातमा तो दूर है पर जालम भी प्रमातमा तो दूर है बहुत वड़ा भ्यानक मानसिक रोग है डरना ते डर दास्ची माराज के इनने, जिस शैर दा मैवासी ही, उत्थे खाफ नहीं है, खता उत्थे धोखे भी नहीं है, उत्थे चल नहीं है, उत्थे कपट नहीं है, जिस दुनिया दा मैवासी है, जिस शैर दा मैवासी है, उत्थे तोखा नहीं है, तोखा देना, तोखा खाना, इन दोहां तो उच्छा जिवने ते जवाल केंदे ने ढेंदी कला लूँ ठचि ती नूँ उन्ते आल्माद केंडे हर कमाले राजवाल कोई ऐसा कमाल नहीं जो जवाल दी तर्फ नहीं जानदा कोई ऐसा चड़ना नहीं जो ढेंदी कला तरफ नहीं जाना उचंग ता नीचंग नाना सो मूचंग साहद श्री गुरु अरजन देव जी महराईदा कहना उचा चड़े सो जाए पयाला जो उपर जा रहे है आखर थल्ले आएगा जो उच्चा उठरे है आखर थल्ले आएगा बच्चा वद रहे है वद रहे है ताकत वद रही है सुन्दरता वद रही है शक्ती वद रही है अज बुड़ा हो गया उन गटना गटना गाट जाएगा हुन धेंदी करा हुन जवाल शरीर जवाल दी तरफ जान देने पहाड जवाल दी तरफ जान देने सूरज चंद तारे जवाल दी तरफ जान देने स्वेम गुरुवरजन देवजी महराज फ्रमान कर देने घटन्त दीपं घटन्त रूपं घटन्त रवसस निखत्र गगनं घटन्त गिर्टर्स खंडन घटन्त ललना ब्राद मोहितं आखिर इस्तरी दा मौ प्रावा दा मौ भी एक शिकरते पहुच के घटना शुरू हो जानद है, पुत्रा दा मो भी एक शिकर थे पहुंच के घटना फ़ीछ शुरू हो जानद है, इस त्रीके नाल सूरुज भी कट दै, चंदर्मा भी कट दै, पहाड़ भी कट दे ने, जमीन भी कट दे ने, तो जो कट दा है, आखर मिट दै, जो वद दै ओघट दै जो घट दै वो मिट दै ए नियम सब ते लागू है एक ते नहीं लागू वो प्रमात्मा या जो प्रमात्मा जुड़ गए गुरुगोबिन सिंग जी महराहिदा फरमान ना घाट हैं ना बाद हैं ना घाट बाद होत हैं इश्वर देच अकाल पुरुक देच ना घटना हैं बाकी हर चीज वादे दी तरफ जान दी है ते वादे तो बाद फिर काटे दी तरफ जान दी है ते काटे तो बाद फिर मिट जान दी है वदना घटना मिटना ए नियम हर एक ते लागू है हर वस्तू ते हर जीव ते हर आकार ते पर श्री रवदास्ची मारज के दर जिस श जवाल है ये नहीं, उत्थे कठना है ये नहीं तिय जए कठना ही नहीं, तो फिर मिटना भी नहीं है, अमिट दुनिया दी प्राप्ति हो जा दिये, अमिट अससार, अमिट अननिद, अमिट सुख जो नेस तो नाबूद होई नहीं सकता ना तस्वीस, खिराज ना माल खाफ ना खता ना तरस जवाल अब मैं खूब वतन गह पाई उवाँ खैर, सदा मेरे भाई उस शेहर देच सदीवी खैर बने हुआ है सदाई खैर सदाई चड़दियां कला कदी माड़ी खबर नहीं आउनी जमीन देखे, कोई ऐसा मुलक नहीं जिते रोज कोई ना कोई माड़ी खबर नहावे कोई ऐसा शेहर नहीं कोई ऐसा प्रांट नहीं जिते माड़ी खबरां, अखबारां रिच पढ़न नो मिल जो है नामिनन परशिरी रवदासची महलाज के लिए जिस शैरदा मैं वासियां उत्थे सदीवी खेर है कदी कोई माड़ी खबर उस शैरदी है यह नहीं ना तस्वीस खिराज ना माल खौफ ना खता ना तरस जवाल अब मैं हूब वतन गह पाई उँआ है सदा मेरे पाई ए मेरे बाह उत्थे सदीवी खेर है उत्थे सदीवी अनंद है मैं उस शैरदावा सी मैं उस नगरीदावा सी اور उस नगरी देवा सी ही सारे लोग तुस्य बनो है हकीकत है बैरुनी दुनिया लेच जिस मुलक देच सुख ज्यादा होए और मुलक बाकी लोगां लई अपने मुलक दे दर्वाजे बंद कर देने दुखी लेग, कमजोर लई, गरीबा लई अपने मुलक दे दुआर बंद कर देने ऐसा असी धरती ते देखते हैं एक प्रांत देच बहुत कुछ होए ते बहुत कुछ प्राकिरतिक संपदा होए और प्रांत भी दूसरे प्रांत लई दुआर बंद कर दा है एक व्यक्ती को बहुत कुछ हो जाया तो बहुत कुद्दे होंदे आएं और दूसरे व्यक्तिया लई दर्वाजे बंद कर देंदा है पर रवदास केनन जिस शैर दा मैवासिया बेगम पुरे दा इस शैर दे बुए हरे कले इखुले ले कोई वी आवे इस बोगम पुरे देच वसे ते अनंद लवे सुख चैन लवे मैं सबनो आवास मारे हैं सबनो धडोरा पिटके बुला रहे हैं